Welcome back दोस्तों, लो भाई लो, आपकी रिक्वेस्टेड मूवी maanaadu आ गई। यह movie recently Sony Liv platform पर रिलीज हुई। दोस्तों मैंने एक वीडियो में बताया था कि जो मूवी तमिल में रिलीज होती है वो मूवी तेलुगु में डब होके उसी दिन उसी वक्त रिलीज होती है। मतलब तेलुगु और तमिल का थोड़ा कनेक्शन है, प्रोड्यूसर्स डिस्ट्रीब्यूटर्स वगैरह। सो तेलुगु में नाम है इसका लूप, एल ओ ओ पी, और तमिल में maanaadu. कुछ कंट्रोवर्सी के जरिए से यह मूवी तमिलनाडु के कुछ एरियो में रिलीज हुई, उसके बाद बंद हो गई और तेलुगु में तो ये मूवी रिलीज ही नहीं हुई। ये मूवी डब हुई, ट्रेलर आया, वॉल पोस्टर भी लगाया गया, लेकिन हमारे शहर में ये मूवी रिलीज नहीं हुई क्योंकि डिस्ट्रीब्यूटर्स ने इस हीरो को बाइकआउट करके रखा है। सो फाइनली बेचारे ने इस मूवी को सोनी लाइव पे रिलीज कर लिया। पिछले कुछ सालों से ये हीरो घाटे में ही चल रहा है। खैर यह सब साइड में रखकर आप मूवी के बारे में बात करें तो मूवी गजब है, औसम है, माइंड ब्लोइंग है। इस मूवी को ऐसे ही 9.2 रेटिंग नहीं मिली। मूवी में बहुत ही ज़बरदस्त दम है। पता नहीं आपको explanation कैसा लगेगा, लेकिन मूवी देखने में बहुत ही मज़ेदार लगी। और उसी तरह डायरेक्टर भाई साहब ने एक बहुत ही सेंसिटिव बात को लेकर इस मूवी को बनाया है। वो क्या है आपको मूवी में पता चलेगा। तो चलिए, शायद वीडियो लंबी होने वाली है, उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो अपना प्यार दिखाइए, अगर पुराने हैं तो और प्यार लुटाइए। Follow Instagram. मूवी की शुरुआत में डायरेक्टर हमसे एक सवाल पूछते हैं, टाइम किसी के लिए नहीं रुकता, अगर रुक गया तो कैसा होगा। उसके बाद दिन शुरू होता है 10 अक्टूबर 2019, जहां पर दिल्ली एयरपोर्ट को दिखाया जाता है। दिल्ली से कोयम्बत्तूर जाने वाली फ्लाइट रेडी होती है टेक ऑफ के लिए। उसी फ्लाइट में एक एमपी बैठा होता है। ये एमपी एयर होस्टेस से पूछने लगता है, अरे भाई फ्लाइट का टाइम हो चुका, लेकिन फ्लाइट अभी भी टेक ऑफ क्यों नहीं हुई? तभी एक बंदा आकर इस एमपी से कहने लगता है, सर इस फ्लाइट में एक वीआईपी आने वाले हैं, इसी के लिए वेटिंग है। ये एमपी सोचने लगता है कि इस सारे फ्लाइट में मैं खुद एक वीआईपी हूँ, मुझसे भी बड़ा वीआईपी कौन हो सकता है। तभी हमारे हीरो का इंट्रोडक्शन होता है और उसका नाम है अब्दुल खालिक। जब अब्दुल इस फ्लाइट में आता है तो ये एमपी अब्दुल को अपना इंट्रोडक्शन देने लगता है और उसी तरह अब्दुल को अपना विजिटिंग कार्ड भी देता है। अगर इंडिया में कोई ज़रूरत हो तो इसे कांटेक्ट करने के लिए कहता है। खैर अब्दुल के बगल में ही हमारी यूरिन बैठी सॉरी हीरोइन बैठी होती है और इसका नाम है सीता लक्ष्मी। फ्लाइट लड़खड़ाने की वजह से बेचारी सीता डर जाती है, अब्दुल का हाथ पकड़ लेती है। उसके बाद इन दोनों में एक दूसरे का इंट्रोडक्शन होता है। इसी बातों ही बातों में इन दोनों को ये बात पता चलती है कि ये दोनों एक ही वेडिंग को जा रहे हैं। मतलब एक्चुअली अब्दुल और सीता ये दोनों किसी की शादी अटेंड करने के लिए जा रहे हैं। फ्लाइट लैंड होने के बाद उस फ्लाइट में की एक छोटी बच्ची बाहर भागने लगती है। तभी उस एयरपोर्ट का ऊपर वाला शीशा टूट के नीचे गिरता है। थोड़े कांच के टुकड़े उस बच्ची के पैर को चुभ जाते हैं। उस छोटी बच्ची का पैर जख्मी हो जाता है। खैर अब चूंकि अब्दुल और सीता ये दोनों एक ही शादी को जा रहे हैं, अब्दुल सीता को अपने साथ आने के लिए कहता है तो सीता अब्दुल के पास से उसके प्रूफ ले लेती है एज ए श्योरिटी के तौर पर। इस तरफ जब वो एमपी एयरपोर्ट से बाहर आता है तो सारी मीडिया इसको घेर लेते हैं और यह एमपी मीडिया के सामने ये बोलने लगता है कि ये बंदा सीएम कॉन्फ्रेंस के लिए जा रहा है। इस तरफ अब्दुल को लेने के लिए इसके दो दोस्त आ जाते हैं, मूर्ति और बादशाह। अब चूंकि आज रात किसी जगह पर सीएम का कॉन्फ्रेंस है, मीटिंग है, सारे शहर में यही पोस्टर्स लगे होते हैं। दूसरे सीन में उसी पार्टी का एक बंदे का इंट्रोडक्शन होता है और उसका नाम है तमीवनन। जब तमीवनन मीटिंग के लिए जा रहा होता है तो उस रास्ते पर ट्रैफिक जाम हो चुकी होती है, जिसकी वजह से बेचारा पैदल ही पार्टी ऑफिस जाने लगता है। थोड़ी देर के बाद अब्दुल और उसके दोस्त उसी रास्ते से गुजरने लगते हैं। तभी एक ट्रैफिक पुलिस वाला इन लोगों से कहने लगता है कि सर ये रास्ता ब्लॉक है, अभी अभी तमीवनन का एक्सीडेंट हो चुका है, आप दूसरे रास्ते से जाइए। उसके बाद अब्दुल और उसके दोस्त शादी में जाते हैं। यहाँ पर एक गाना चलता है और इसी गाने के दरमियान में हमें यह बात पता चलती है कि अब्दुल का फ्रेंड मूर्ति और दुल्हन का चक्कर चल रहा है और एक्चुअली ये दोनों दुल्हन को भगाने के लिए आए हैं। सो अब्दुल सीता को इसके जाल में फंसाता है। अब्दुल सीता के जरिए से जरीना को बुरखा भेजता है। जरीना मौका देखकर अब्दुल और उसके फ्रेंड्स के पास आ जाती है, कार में बैठने लगती है। तभी ये चीज़ सीता लक्ष्मी देख लेती है। सीता फौरन जरीना के घर वालों को बता देती है कि दुल्हन किडनैप हो चुकी है। यह जान लेने के बाद जरीना के घर वाले अब्दुल और उसके दोस्तों को फॉलो करने लगते हैं। यहाँ पर बहुत लंबी चेजिंग होती है, लेकिन अब्दुल किसी भी तरह करके उन लोगों से बच जाता है। उसके बाद जब ये लोग रजिस्टर ऑफिस जा रहे होते हैं तभी अब्दुल के कार के सामने एक बंदा आ जाता है। अब्दुल इस बंदे का एक्सीडेंट कर देता है। इसके बावजूद भी ये लोग ये सोच लेते हैं कि ये लोग इस बंदे को हॉस्पिटल ले जाएंगे, इसकी जान बचाएंगे। तभी वहाँ पर कुछ पुलिस वाले आ जाते हैं और इस पुलिस वाले का नाम है धनुषकोडी। हर एक मूवी में इस बंदे की एक्टिंग जबरदस्त लगती है मुझे। खैर धनुषकोडी बिना सोचे समझे अब्दुल और उसके दोस्तों को अरेस्ट कर लेता है और इन सारे लोगों को पुलिस स्टेशन लाने के बजाय एक पुरानी बिल्डिंग में लाता है जो शहर से थोड़ी दूर पर होती है। यहाँ आने के बाद हम ये देखते हैं कि धनुषकोडी यहाँ पर अपनी ही एक खुद की एक छोटी सी ऑफिस चला रहा है। तभी अब्दुल किसी कोने में उस बंदे को देखता है जो अभी थोड़ी देर पहले एक्सीडेंट हो चुका था और एक्चुअली इसका नाम है रफीक। अब्दुल धनुषकोडी से कहने लगता है, सर ये अभी भी जिंदा है, इसको हॉस्पिटल ले जाए तो ये बच सकता है। वैसे भी आप लोगों ने हमको यहाँ पर क्यों लाए? धनुषकोडी कहने लगता है कि रफीक हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट आदमी है, लेकिन तुमने तो उसको ठोक दिया। खैर जो भी हो, मैं खुद मूर्ति और जरीना की शादी करवाऊंगा, उसके बदले तुमको मेरा एक काम करना होगा। अब अब्दुल को कुछ भी समझ में नहीं आता कि धनुषकोडी किसके बारे में बात कर रहा है, क्या बात कर रहा है। दो पुलिस वाले अब्दुल को किसी दूसरे रूम में ले जाने लगते हैं। तभी अब्दुल किसी दूसरे रूम में दो मुस्लिम औरतों को देखता है। उसके बाद वो पुलिस वाले अब्दुल की पासपोर्ट फोटो लेते हैं।
उस फोटो की मदद से इसकी एक झूठी आईडी कार्ड बनाते हैं और उसी तरह ये लोग इंटरनेट के कुछ न्यूज़ में अब्दुल की फोटो चिपका देते हैं, जैसा लगे कि अब्दुल एक टेररिस्ट है। मतलब इस तरह से इन सारे सबूतों को मैनिपुलेट करते रहते हैं ये। बेचारे अब्दुल को कुछ भी समझ में नहीं आता। रात होने के बाद वो पुलिस वाले अब्दुल को सीएम कॉन्फ्रेंस मीटिंग के पास लाते हैं और इसे एक ब्लूटूथ देकर कान में ठोसने के लिए कहते हैं। दूसरी तरफ धनुषकोडी अब्दुल को इंस्ट्रक्शंस देते रहता है कि तुम पहले सिक्योरिटी चेकिंग के पास जाओ। जब अब्दुल वहां पर जाता है तो वो सिक्योरिटी चेकिंग वाला अब्दुल को बिना चेक किए अंदर भेज देता है। उसके बाद धनुषकोडी सीएम के करीब जाने के लिए कहता है और उसी तरह अब्दुल को एक बैग दी गई होती है, उस बैग में हाथ रखने के लिए कहता है। जब अब्दुल उस बैग को चेक करता है तो उसमें गन होती है। धनुषकोडी कहने लगता है कि तुम फौरन उस गन को निकालकर सीएम को मार दो। अब्दुल इसके लिए मना कर देता है। यह सुनने के बाद धनुषकोडी फौरन मूर्ति को गोली मार देता है और अब्दुल से कहने लगता है, अगर तुमने सीएम को नहीं मारा तो मैं तुम्हारे दोस्तों को एक एक करके मार दूंगा। अब बेचारे अब्दुल के पास और कोई ऑप्शन नहीं होता अपने दोस्तों को बचाने का। वो फौरन अपने बैग से गन निकालकर सीएम पर गोली चला देता है। सीएम मर जाता है। तभी सारे पुलिस वाले अब्दुल को घेर लेते हैं। अब्दुल इन पुलिस वालों से कहने लगता है, अरे सर आप लोगों ने ही तो कहा था कि उस सीएम को मारने के लिए। वो पुलिस वाला सोच लेता है कि अब्दुल इनका प्लान बता देगा, सो वो पुलिस वाला अब्दुल को गोली मार देता है। बेचारा अब्दुल मर जाता है। दूसरे सीन में अब्दुल झटके से फ्लाइट में अपनी आंखें खोलता है। अब ऑफकोर्स इसके बगल में सीता लक्ष्मी बैठी होती है। अब्दुल सीता का नाम लेता है। यह सुनने के बाद सीता शौक में रह जाती है और सीता से कहने लगता है, क्या हमने पहले कभी मिले हैं? सीता कहने लगती है, नहीं तो। उसके बाद जब अब्दुल एयरपोर्ट से बाहर जा रहा होता है तो अब्दुल को पहला वाला इंसिडेंट याद आता है कि ऊपर से एक कांच का शीशा टूट के नीचे गिरने वाला है। इसे याद करके अब्दुल फौरन उस छोटी बच्ची को रोक देता है। सो उस छोटी बच्ची को कुछ भी जख्म नहीं होता। यह देखने के बाद सीता शौक में रह जाती है और अब्दुल से सवाल करने लगती है, आपको कैसे पता चल रहा है ये सब कुछ? खैर अब्दुल के दोस्त आकर अब्दुल को और सीता को पिकअप कर लेते हैं। रास्ते में जाते वक्त अब्दुल को यही याद आने लगता है कि रास्ते में किसी का एक्सीडेंट हुआ है, रोड डाइवर्ट होने वाला है। तो सेम उसी तरह से जब ये सारे लोग उस रोड पे जाते हैं तो एक ट्रैफिक वाला बंदा इनको दूसरा रूट लेने के लिए कहता है। ये देखकर मूर्ति और बादशाह भी शौक में रह जाते हैं। उसके बाद ये चारों लोग किसी छोटे से होटल में रुककर चाय वाय पीने लगते हैं। इसी बातों के दरमियान ये तीनों लोग सीता को अपने प्लान के बारे में बताने लगते हैं कि एक्चुअली ये लोग दुल्हन को भगा ले जाने के लिए आए हैं। सो सीता भी इनके प्लान में शामिल हो जाती है इनकी हेल्प करने के लिए। उसके बाद ये चारों लोग शादी में जाते हैं। मौका देखकर सीता खुद जरीना को बुर्का पहनाती है और जरीना को वहां से भेज देती है। जब अब्दुल और उसके दोस्त रजिस्टर ऑफिस जा रहे होते हैं तो अब्दुल किसी जगह पर आकर अपनी गाड़ी को रोक देता है, क्योंकि पिछली बार इसी जगह पर किसी बंदे का एक्सीडेंट हुआ था। अब्दुल सोचने लगता है कि अब तक तो एक्सीडेंट हो जाना चाहिए था। तभी वहां पर रफीक आता है, अब्दुल से हेल्प मांगने लगता है कि प्लीज मेरी हेल्प करो, कुछ पुलिस वाले मेरे पीछे पड़े हैं।
वो पुलिस वाले मेरे जरिए से सीएम को मारने वाले हैं। तभी वहां पर धनुषकोडी की टीम आ जाती है। इन पुलिस वालों को देखकर रफीक वहां से भाग जाता है। धनुषकोडी अब्दुल और उसके फ्रेंड्स को देखकर समझ जाता है कि रफीक ने इन लोगों को इनका प्लान बता दिया है। सो धनुषकोडी फौरन अपनी गन लेकर अब्दुल और उसके दोस्तों को सारे लोगों को मार देता है। लूप दोबारा स्टार्ट होता है। अब्दुल अपनी आंखें फ्लाइट में ओपन करता है। अब्दुल इस बार सीता से बिना बात किए फौरन वहां से जाने लगता है और ऑफकोर्स उसी फ्लाइट में एक छोटी सी बच्ची होती है। अब्दुल उस बच्ची के हाथ से डॉल छीनकर दूर फेंक देता है ताकि वो बच्ची लेट से आए। एयरपोर्ट के बाहर जाने के बाद इसके दोनों दोस्त अब्दुल को पिकअप करने के लिए आते हैं। ये तीनों लोग शादी में जाते हैं, जरीना को भगा के ले जाते हैं। लेकिन इस बार अब्दुल उस रास्ते से ना जाते हुए दूसरे रास्ते से जाने लगता है रजिस्टर ऑफिस। रजिस्टर ऑफिस जाते हैं, मूर्ति और जरीना की शादी हो जाती है सक्सेसफुली। रात होने के बाद ये सारे लोग रेलवे स्टेशन के पास आते हैं। तभी वहां पर अब्दुल ये न्यूज़ देखता है कि मीटिंग के दौरान किसी ने सीएम को मार दिया। इसकी वजह से वहां पर बहुत बड़ा हंगामा हो गया, दंगा फसाद हो रहा है, हिंदू मुसलमानों के बीच फाइट हो रही है। सीएम मरने की वजह से ट्रेन डिले हो जाती है। तभी वहां पर जरीना के फैमिली मेंबर्स आ जाते हैं जरीना को यहाँ से ले जाने के लिए। इन लोगों के बीच बहुत हाथापाई होती है। इसी हाथापाई के दौरान जरीना का भाई अब्दुल को मार देता है, उसका गला काट देता है। उसके बाद लूप दोबारा स्टार्ट होता है। एयरपोर्ट से बाहर आने के बाद अब्दुल इन सारे लोगों को किसी कैफे में बिठाकर अपने साथ जो हो रहा है वो सारी बात बताने लगता है कि अब्दुल एक ही दिन को बार बार जी रहा है। ये दूसरे लोग एहसास नहीं कर रहे, बट अब्दुल को पता चल रहा है। यह सारी कहानी सुनने के बाद सीता अब्दुल से कहने लगती है, टाइम लूप के बारे में मुझे हिंदुइज्म की एक थ्योरी पता है, मैं आपको वो कहानी बताती हूँ, शायद आपको कुछ काम आ जाए। जैसा कि हम सब लोग जानते हैं कि ब्रिटिशर्स ने काफी सारी जगहों पर राज किया था, हमारी इंडिया पर भी राज किया। जब इंडिया और पाकिस्तान एक थे उस वक्त उज्जैन को सेंटर ऑफ द वर्ल्ड माना जाता था। उसी उज्जैन में काला भैरवा की टेम्पल है। काला भैरवा और कोई नहीं, शिवजी का दूसरा रूप है। उस जमाने में काफी सारे लोगों ने टाइम लूप को एक्सपीरियंस किया था। जैसे बेताल और विक्रम की कहानी हमने सुनी है ना, वो भी किसी टाइम लूप में चलती थी। और उसी तरह उज्जैन के एक राजा ने भी टाइम लूप को एक्सपीरियंस किया था। कुछ टाइम लूप्स करने के बाद उस राजा को इसका पर्पस पता चला। उस राजा ने एक ब्रिज बनवाई, उसके बाद वो टाइम लूप खत्म हो गया। अब्दुल कहने लगता है कि पता नहीं तुम्हारी कहानी सच है या झूठ है, लेकिन मैं उस उज्जैन को जानता हूँ। मेरे माँ बाप वहीं पर रहते थे। जब मैं मेरी माँ के पेट में था तो मेरी माँ को पेट में दर्द हुआ। मेरे फादर मेरी माँ को हॉस्पिटल ले जाने लगे थे, लेकिन उस वक्त बाहर बहुत ज़बरदस्त हिंदू मुस्लिम की लड़ाई चल रही थी। इस दंगे फसाद की वजह से मेरे फादर मेरी माम को हॉस्पिटल नहीं ले जा पाए।
एक हिंदू की फैमिली ने मेरी मॉम डैड को काला भैरवा के टेम्पल में ले गए। उसी मंदिर में मेरा जन्म हुआ। मेरे जन्म होने के थोड़ी देर बाद वो दंगे फसाद रुक गए। यह सुनने के बाद सीता कहने लगती है, देखा भगवान हो या अल्लाह हो, आपको कुछ इशारा दे रहे हैं। आप इस टाइम लूप में फंसने का कोई ना कोई रीजन जरूर है। आप उस रीजन को पहचानिए, उस काम को खत्म कीजिए। अब्दुल सोचने के बाद इसको ये बात पता चलती है कि अब्दुल का पर्पस है उस सीएम को बचाना। रात होने के बाद अब्दुल उस कॉन्फ्रेंस के पास जाता है। वहां जाने के बाद अब्दुल ये देखता है कि कुछ पुलिस वाले रफीक को ब्लूटूथ दे रहे हैं और उसी तरह एक बैग भी। मीटिंग के दौरान जब रफीक सीएम को मारने ही वाला होता है, अब्दुल इसे रोक देता है, लेकिन इसके बावजूद भी कोई अनजान बंदा सीएम को गोली मार देता है। जब अब्दुल इधर उधर देखता है तो अब्दुल को किसी हाइट पर एक कैमरामैन नजर आता है। एक्चुअली ये कोई कैमरामैन नहीं, ये स्नाइपर होता है। उसके बाद अब्दुल फौरन रफीक को किसी साइड में बुलाकर इसे पूछने लगता है कि सीएम को मारने के लिए किसने कहा, क्यों सीएम को मारना चाहते हो तुम? तभी वहां पर धनुषकोडी रफीक को ढूंढते हुए आ जाता है। अब्दुल कहने लगता है कि मुझे तुम्हारे सारे प्लान के बारे में पता है, तुम सीएम को मरवा के दंगा फसाद करने वाले हो और उसी तरह रफीक को टेररिस्ट बनाना चाहते हो। खैर इसी दरमियान में अब्दुल और धनुषकोडी के बीच बहुत हाथापाई होती है। इसी हाथापाई के दौरान अब्दुल धनुषकोडी की गन लेकर उसे ही मार देता है। धनुषकोडी फौरन अब्दुल के ऊपर गिर जाता है, उसकी मौत हो जाती है। धनुषकोडी को ढूंढते हुए और कुछ पुलिस वाले वहां पर आते हैं। अब्दुल और रफीक पर गोली चला देते हैं। अब्दुल मर जाता है। लूप दोबारा स्टार्ट होता है। अब्दुल फौरन सीएम maanaadu के पास जाता है और उस स्नाइपर को बहुत डीपली ऑब्जर्व करने लगता है। देखते ही देखते वो स्नाइपर सीएम को मार देता है। उसके बाद अब्दुल चोरी चुपके उस स्नाइपर को फॉलो करने लगता है। उसके अड्डे पर जाने के बाद अब्दुल ये देखता है कि कुछ लोग दंगा फसाद करने के लिए रेडी हो रहे हैं। इनमें से कुछ लोग मुस्लिम बनते हैं, कुछ लोग हिंदू बनते हैं। जब अब्दुल इसके अंदर आ जाता है, मस्ता नाम का एक बंदा अब्दुल को मार देता है। लूप स्टार्ट होने के बाद रात में अब्दुल फौरन इस गोडाउन के पास आता है। मस्तान और उसके लोगों से बहुत फाइट करने लगता है, लेकिन इसी फाइट के दौरान कोई ना कोई एक बंदा अब्दुल को मार ही देता है। इस तरह से अब्दुल हर बार हर लूप में यहाँ पर आकर इन लोगों से फाइट करते रहता है। एक से बच गया तो दूसरा मार देता है, दूसरे लूप में दूसरे से बच गया तो तीसरा मार देता है। खैर फाइनली बहुत लूप्स होने के बाद अब्दुल उन सारे लोगों को मार ही देता है। सारे लोगों को मारने के बाद अब्दुल उस स्नाइपर के पास जाता है और इसे मार पीट के इसके बारे में सवाल करने लगता है कि ये कौन से होटल में ठहरा है, कौन से रूम में ठहरा है, एड्रेस कहाँ पर है इसका। जब वो स्नाइपर अब्दुल को अपनी सारी डिटेल्स बता देता है, मस्तान तभी अब्दुल को मार देता है। लूप स्टार्ट होने के बाद अब्दुल फौरन उस होटल में जाता है उस स्नाइपर को फाइंड आउट करने के लिए और अब्दुल सीता की मदद से उस स्नाइपर को बांध के रख देता है ताकि यह बंदा सीएम को ना मारे। और उसी तरह मूर्ति और बादशाह की मदद से रफीक को किडनैप कर लेता है ताकि रफीक भी सीएम को ना मार पाए। रात होने के बाद अब्दुल सीएम कॉन्फ्रेंस के पास जाता है। सीएम अपना स्पीच देता है। स्पीच खत्म होने के बाद सीएम और कुछ वीआईपीस वहां से जाने लगते हैं। तभी वहां पर एक बहुत बड़ा बॉम्ब ब्लास्ट होता है। उस ब्लास्ट में काफी सारे लोग मर जाते हैं और उसी तरह अब्दुल भी मर जाता है। दूसरे लूप में अब्दुल अपने दोनों दोस्तों को सीता को लेकर सीएम के कॉन्फ्रेंस के पास आता है और वहां का सारा माहौल इन तीनों को समझाने लगता है कि उस स्नाइपर ने सीएम को हर बार मार रहा है, अगर सीएम उससे भी बच गया तो सीएम को बॉम्ब से मार रहे हैं। सीएम मर जाने के बाद तभी वहां पर मस्तान और उसके कुछ लोग आते हैं दंगा फसाद करने के लिए। बहुत सारे मासूमों को मारने पीटने लगते हैं। वो एक हिंदू मुसलमानों का फसाद बना देते हैं। इसी दरमियान में अब्दुल धनुषकोडी के पास जाता है, उसके हाथ से गन छीनकर उसे सवाल करने लगता है, क्या मिलेगा तुमको इन मासूमों को मार के? क्यों तुम लोग अपने फायदे के लिए दंगा फसाद करवा रहे हो? बेचारे रफीक को टेररिस्ट बना दिया। धनुषकोडी कहने लगता है, देखो तुम कौन हो मुझे पता नहीं, सीएम मर गया, दंगा फसाद शुरू हो गए, अब ये न्यूज़ फैल चुकी है, अगर तुम मुझे मार भी दोगे तो इस दंगा फसाद को नहीं रोक सकते। अब्दुल कहने लगता है, तुमको मारूंगा तो नहीं रोक सकता, लेकिन खुद को मार लूंगा तो जरूर रोक सकता हूँ। ऐसा कहकर वो अपने आप को मार लेता है गन से। लूप दोबारा स्टार्ट होता है और यहाँ पर हम ऑडियंस को ये बात पता चलती है कि इस टाइम लूप को सिर्फ अब्दुल ही नहीं बल्कि धनुषकोडी भी एक्सपीरियंस कर रहा है। आपको याद है ना, एक टाइम लूप में अब्दुल ने धनुषकोडी को मार दिया था, तो तभी से धनुषकोडी इस टाइम लूप को एक्सपीरियंस कर रहा है। जब कभी भी अब्दुल मर जाता था, धनुषकोडी का दिन भी रीसेट हो जाता। बेचारे धनुषकोडी को कुछ भी समझ में नहीं आता कि इसके साथ एक्चुअली हो क्या रहा है, ये बार बार क्यों एक ही दिन को जी रहा है। और आपको याद ही होगा कि अब्दुल ने कितनी बार जानबूझ के मरा। उसके बाद डायरेक्टर भाई साहब हमको एक छोटा सा explanation देते हैं। जब अब्दुल ने धनुषकोडी को मार दिया था, उस वक्त धनुषकोडी अब्दुल के ऊपर गिर गया था, तो उसी हाथापाई में अब्दुल को भी थोड़ा सा जख्म हुआ था। सो उस वक्त इन दोनों का खून मिक्स हो गया, तभी से धनुषकोडी अब्दुल के टाइम लूप में फंस गया। इसीलिए जब कभी भी अब्दुल उस सीएम को बचाने की कोशिश करता था, धनुषकोडी को ऑलरेडी उसके प्लान के बारे में पता चल जाता। प्लान के ऊपर प्लान डाल के धनुषकोडी उस सीएम को मार देता था। एक दिन धनुषकोडी परंधामन नाम के एक बंदे के पास जाता है जो सीएम का ही पार्टी मेंबर है, और यहाँ पर हमें ये बात पता चलती है कि परंधामन ही सीएम को मारने की कोशिश कर रहा है, धनुषकोडी इसकी हेल्प कर रहा है। बेचारा धनुषकोडी परंधामन के पास आकर इसके साथ जो हो रहा है ये बताने लगता है। पहले तो परंधामन इसकी बातों पर यकीन नहीं करता, लेकिन बाद में धनुषकोडी परंधामन की स्पीच को बोलने लगता है बिना हिचकिचाए। मतलब उस सीएम कॉन्फ्रेंस में परंधामन भी स्पीच बोलने वाला है। अब धनुषकोडी इस स्पीच को बार बार सुन चुका है। फाइनली परंधामन धनुषकोडी से सवाल करने लगता है, तो हम उस बंदे को कैसे रोक सकते हैं? धनुषकोडी कहने लगता है, उसका एक ही तरीका है, वो मरना नहीं चाहिए, वो मर गया तो सारे काम दोबारा करने पड़ेंगे। इस तरफ अब्दुल धनुषकोडी के उस सीक्रेट प्लेस पर आता है। वहाँ के गुंडों को मार पीट के रफीक की माँ को और बहन को वहाँ से ले जाने लगता है। रास्ते में जाते वक्त अब्दुल रफीक की माँ को एक वीडियो बनाने के लिए कहता है एज ए स्टेटमेंट के तौर पर। रफीक की माँ बताने लगती है कि कुछ सालों पहले पुलिस वालों ने इसके हस्बैंड को एज ए टेररिस्ट की तरह एक बार गिरफ्तार किया था।
जब रफीक का फादर जेल से रिहा हो गया, उसको कहीं पर भी जॉब नहीं मिली, अपने फैमिली की देखरेख नहीं कर पाया, बेचारा मर गया। उसके बाद रफीक अच्छे से पढ़ाई करके जॉब के लिए ट्राई कर रहा होता है। उसी तरह अपनी माँ बहन की देखरेख करते रहता है। एक दिन पुलिस आकर रफीक को पुलिस स्टेशन ले गई और सीएम को मारने के लिए कहा। अगर रफीक ने ऐसा नहीं किया तो पुलिस वाले रफीक को टेररिस्ट बना देंगे। उसी तरह पुलिस वाले रफीक की माँ बहन को अपने हिरासत में लेते हैं। खैर इसी दरमियान में अब्दुल उस जगह पर आके पहुंचता है जहां पर रफीक का एक्सीडेंट होने वाला था। थोड़ी देर वेट करने के बाद तभी वहां पर रफीक भागने लगता है पुलिस से बचते हुए। अब्दुल फौरन रफीक को बुलाने लगता है, लेकिन बाद में पता चलता है कि वो एक्चुअली रफीक नहीं बल्कि वो स्नाइपर है। वो स्नाइपर एक छोटी सी ड्रोन की मदद से अब्दुल को मार देता है, उस गाड़ी को उड़ा देता है। दिन रीसेट होने के बाद अब्दुल फौरन उस सीएम कॉन्फ्रेंस के पास जाता है। वहां जाने के बाद अब्दुल को ना रफीक नजर आता है ना वो स्नाइपर नजर आता है। देखते ही देखते वहां पर एक बहुत बड़ा ब्लास्ट होता है, काफी सारे मासूमों की जान जाती है। बेचारे अब्दुल को समझ में नहीं आता कि सारा सब कुछ प्लान के खिलाफ कैसे चल रहा है। तभी अब्दुल के सामने धनुषकोडी आता है। धनुषकोडी अब्दुल से कहने लगता है, तुम यही सोच रहे हो ना कि तुम्हारे प्लान कैसे फ्लॉप हो रहे हैं, जो जिस वक्त पर होना चाहिए वो वैसे नहीं हो रहा है ना। तुम जैसे टाइम लूप में फंसे हो उसी तरह मैं भी तुम्हारे टाइम लूप में फंसा हूँ। अब मुझे यह मत पूछना कि ये सब कैसे हुआ। अगर तुमने मुझे रोकने की कोशिश की तो मैं तुम्हारे दोस्तों को मार दूंगा, तुम्हारी फैमिली को मार दूंगा। तुम्हारे लिए बेहतर यही है कि तुम मेरे रास्ते में मत आओ। आशा करता हूँ तुमको ये बात समझ आ गई होगी। दोबारा हम नहीं मिलेंगे। ऐसा कहते हुए धनुषकोडी अब्दुल को मार देता है। दूसरे लूप में अब्दुल अपने दोनों दोस्तों को सीता को लेकर किसी कैफे में आता है और ये सोचने लगता है कि एक्चुअली सीएम को कौन मारना चाहता है। धनुषकोडी के पीछे कोई और बंदा है। तभी अब्दुल को उस एमएलए के बारे में याद आता है। अब्दुल फौरन उस एमएलए को फोन करके सीएम के बेटे से मिलने की रिक्वेस्ट करता है। थोड़ी देर बाद अब्दुल और सीता ये दोनों सीएम के बेटे के पास आते हैं और उससे कहने लगते हैं कि सीएम की जान को खतरा है, मुझे प्लीज सीएम से मिलवा दीजिए। सीएम का बेटा इसकी बातों पर यकीन नहीं करता, वो वहां से चला जाता है और ऑफकोर्स वहीं पर परंधामन होता है। परंधामन अब्दुल और सीता को अपने बातों की जाल में फंसाकर एक सीक्रेट प्लेस पर ले जाता है, अब्दुल को बांध देता है। यहाँ लाने के बाद परंधामन अब्दुल से सवाल करने लगता है कि मेरा प्लान सिर्फ मुझे और धनुषकोडी को पता है और कल रात को मैंने मेरे बेस्ट फ्रेंड तमिवरन को ये बात बताई थी कि मैं सीएम को मारने वाला हूँ, वो मर गया तो अगला सीएम मैं ही हूँ, लेकिन तमिवरन ने मेरा सपोर्ट नहीं दिया, मेरे प्लान में शामिल नहीं हुआ, इसलिए मैंने आज सुबह सुबह तमिवरन को एक्सीडेंट से मरवा दिया। तभी अब्दुल कहने लगता है कि तुम्हारे प्लान के बारे में मुझे धनुषकोडी ने ही बताया है, धनुषकोडी मेरा लीडर है, मैं और धनुषकोडी मिलकर तुमको मारने का प्लान कर रहे हैं। इस तरह से अब्दुल धनुषकोडी को फंसाने की कोशिश करता है। परंधामन फौरन धनुषकोडी को कॉल करता है, अब्दुल के बारे में बताने लगता है कि तुम्हारा आदमी मेरे कब्जे में है, तुमको भरोसा करके मैंने तुमको प्लान बताया और तुम मुझे ही मारने का प्लान बनाने लगे। उसके बाद अब्दुल परंधामन को एंकरेज करने लगता है कि इसको मारने के लिए। जब परंधामन अब्दुल को मारने ही वाला होता है तभी वहां पर धनुषकोडी आता है, परंधामन को रोक देता है। अब्दुल दोबारा धनुषकोडी को फंसाने की कोशिश करता है। अब बेचारा धनुषकोडी अब्दुल को मार नहीं सकता, क्योंकि अगर अब्दुल को मार दिया तो दिन फिर से रीसेट हो जाएगा। और उसी तरह धनुषकोडी परंधामन को इस बात के बारे में समझा भी नहीं सकता। मतलब मूवी में दो तीन जगह बहुत ही फनी सीन्स है। खैर फाइनली परंधामन धनुषकोडी की बात मान लेता है। अब्दुल और सीता को वहीं पर बांध के ये सारे लोग कॉन्फ्रेंस के लिए निकल जाते हैं। थोड़ी देर के बाद अब्दुल बहुत ही मुश्किल से चेयर से जंप लगाकर एक सुई पर गिर जाता है, अपनी जान दे देता है। हर दिन रीसेट होने के बाद अब्दुल फौरन उस जगह पर जाता है जहां पर तमिलवनन का एक्सीडेंट हुआ था। ट्रैफिक पुलिस वाले से पूछने लगता है कि तमिलवनन का एक्सीडेंट कब हुआ, कितने बजे हुआ। वो ट्रैफिक वाला बंदा कहने लगता है कि साढ़े नौ बजे। उसके बाद अब्दुल बार बार लूप ट्रैवलिंग करके तमिलवनन को बचाने की कोशिश करते रहता है। एयरपोर्ट से निकलने के बाद कभी कार से जाने लगता है, कभी बाइक से जाने लगता है, हर तरह से ट्राई करने लगता है, लेकिन हर बार अब्दुल नाकामयाब होते रहता है। खैर फाइनली अब्दुल एक लूप में तमिलवनन को बचा लेता है। और उसी तरह उस वक्त धनुषकोडी के आदमी पीछे पड़े होते हैं। बहुत ही लंबी चेजिंग होती रहती है। इसी चेजिंग के दौरान अब्दुल जो सच है वो तमिलवनन को बताने लगता है। तमिलवनन अब्दुल की बातों पर यकीन भी कर लेता है। इस तरह परंधामन और धनुषकोडी सीएम के पास आते हैं कॉन्फ्रेंस पे ले जाने के लिए। तभी अचानक से सीएम के चेस्ट में पेन होने लगता है। परंधामन से कहने लगता है कि मैं कॉन्फ्रेंस के लिए नहीं आ सकता, लेकिन परंधामन सीएम से जिद करने लगता है कि इसको maanaadu पर आना ही होगा, पब्लिक क्या सोचेगी। अरे सिर्फ दस मिनट के लिए स्टेज चढ़ो, पब्लिक को दिखो और बाद में उतर जाना। सीएम कहने लगता है अगर मैं दस मिनट के लिए स्टेज पर आया तो तुम मार दोगे ना। उस लड़के ने बताया मुझे सारा सब कुछ। ऐसा कहते हुए सीएम अब्दुल की तरफ देखता है। मतलब यहाँ पर बात यह है कि परंधामन यहाँ पर आने से पहले अब्दुल यहाँ पर पहुँच गया और अब्दुल अपने साथ तमिलवनन का वीडियो लेकर आता है ताकि सीएम को भरोसा हो। उस वीडियो में तमिलवनन सीएम से यही बताने लगता है कि तुम उस लड़के अब्दुल की बात मानो, तुम कॉन्फ्रेंस के लिए मत जाओ, परंधामन तुमको मारने का प्लान बना चुका है। खैर ऑफकोर्स वहीं पर धनुषकोडी होता है। धनुषकोडी परंधामन से कहने लगता है अरे सर हमें क्या फर्क पड़ता है सीएम कहाँ पर मरे, चलो यहीं पर इसका काम निपटा देते हैं। ऐसा कहते हुए जब धनुषकोडी सीएम को मारने की कोशिश करता है, अब्दुल धनुषकोडी को रोकने की कोशिश करता है। इस तरह से इन दोनों के बीच बहुत हाथापाई होती है। इसी हाथापाई के दौरान जब धनुषकोडी सीएम पर फायर करता है, अब्दुल उस सीएम के सामने आ जाता है। गोली अब्दुल को लगती है। तभी वहां पर गार्ड्स आकर धनुषकोडी को गोलियों से भून देते हैं। जब अब्दुल अपनी आंखें खोलता है तो यह हॉस्पिटल में होता है और उसी तरह आज दूसरा दिन है, मतलब अब्दुल टाइम लूप से बाहर आ चुका है। अब्दुल को thank you बोलने के लिए सीएम और तमिलवनन आते हैं।
थोड़ी देर बाद वहां पर सीता, मूर्ति, बादशाह, जरीना आते हैं। एक्चुअली बात यह है कि लास्ट टाइम लूप में जब अब्दुल फ्लाइट में था, अब्दुल सीता से ये कहा कि ये इंडियन एजेंट है और सीता को एक शादी रोकना है, इसीलिए सीता ने उस शादी को रोक दिया। ये सारे लोग यहाँ पर भाग के आ गए और थोड़ी देर बाद वहाँ पर जरीना के फैमिली मेंबर्स आते हैं अब्दुल को मारने के लिए। दूसरे सीन में अब्दुल दोबारा फ्लाइट में अपनी आंखें खोलता है। लूप्स टू बी कंटिन्यूड। लगता है इसका सेकंड पार्ट आने वाला है। तो मूवी कैसे लगी कमेंट करके बताना जरूर। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक take care, bye bye, see you soon.